अगर आप भी अपनी फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड भूल गए तो इस वीडियो में आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से बताऊंगा कैसे आप भी अपने मोबाइल फोन से फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड पता कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड पता करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन में फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर देना होगा। तो जैसे ही आप भी अपने मोबाइल फोन में फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपके सामने भी फेसबुक कुछ इस तरीके से ओपन होकर आ जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, आपको राइट साइड पर टॉप करने पर जो भी आपकी फेसबुक डीपी और थ्री लाइन्स दिख रही है तो आपको अपने थ्री लाइन्स के आइकन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे थ्री लाइन्स के आइकन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, हेल्प एंड सपोर्ट का, सेटिंग एंड प्राइवेसी का, आल्सो फ्रॉम मेटा का। तो आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स एंड प्राइवेसी वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी के साथ ही नीचे से दोबारा से एक सेटिंग्स का आइकन खुल के आ जाएगा। तो आपको सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको पहला ही ऑप्शन मिलता है मेटा अकाउंट सेंटर का। तो मेटा अकाउंट सेंटर में पहला आता है आपको पर्सनल डिटेल्स का, दूसरा आता है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन। तो आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप भी पासवर्ड एंड सिक्योरिटी वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करते हैं आपको अकाउंट सेटिंग के नीचे पहला ही ऑप्शन मिलता है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का। तो आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप पासवर्ड एंड सिक्योरिटी वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पहला ही ऑप्शन मिलता है चेंज पासवर्ड का। तो जैसे ही आप चेंज पासवर्ड के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जितने भी आपके फेसबुक अकाउंट होंगे वो आ जाएंगे। अब जिस भी फेसबुक अकाउंट का आपने पासवर्ड पता करना होगा, चेंज करना होगा, तो आपने उस अकाउंट को क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं भी अपने अकाउंट को क्लिक करूंगा तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। अब बहुत सारे आपको फेसबुक यूजर्स यहीं पर बोलते हैं कि आप यहाँ से अपना फेसबुक पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। अगर आप भी अपना फेसबुक पासवर्ड भूल गए तो यहाँ पर आप इजिली चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूंगा यहाँ पर पहली क्या लिखा है, करंट पासवर्ड, यानी कि अगर आपको भी अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड चेंज करना है तो आपको करंट पासवर्ड का पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है, तभी जाकर आप अपना फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आपको Facebook Ka Password याद नहीं है तो आप अपना Facebook Ka Password Change नहीं कर सकते। पहले आपको यहाँ पर अपना Facebook Ka Password लगाना है जो करंट पासवर्ड है, उसके बाद ही आप न्यू पासवर्ड यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर तो फाइनल हो गया कि आप अपने फेसबुक का पासवर्ड यहाँ से पता नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आपको चेंज भी करना है तो यहाँ पर आपको पहले करंट पासवर्ड का पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो अब मैं आपको बताऊंगा बिल्कुल सिंपल तरीका जिससे आपको कोई दाएं बाएं जाने की जरूरत नहीं, बिल्कुल सिंपल वे में कैसे आप अपनी फेसबुक का करंट पासवर्ड पता कर सकते हैं। जब आपको अपनी फेसबुक का करंट पासवर्ड पता लग जाएगा तो आपको फेसबुक पासवर्ड चेंज करने की जरूरत ही क्यों पड़ेगी। तो आपको अपने Facebook Ka Password पता करने के लिए सिंपली अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद जीमेल एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो जैसे ही आप भी अपने मोबाइल फोन में जीमेल एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको राइट साइड पर टॉप करने पर जो भी आपकी जीमेल आईडी की डीपी दिख रही होगी तो आपको भी अपनी जीमेल आईडी की डीपी पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप भी अपनी जीमेल आईडी की डीपी पर क्लिक कर देंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पर वो वाली जीमेल आईडी सिलेक्ट कर देनी है जिस भी जीमेल आईडी पर आपका फेसबुक अकाउंट बना होगा। मैंने ऑलरेडी सिलेक्ट करके रखी है, शूटिंग रिलैक्सेशन वाली ईमेल आईडी पर मेरा फेसबुक अकाउंट बना है, तो जिसका पासवर्ड मुझे पता करना है तो वो मेरी ऑलरेडी लॉगिन है, तो आपको भी लॉगिन कर देनी है। तो जैसे ही आप भी लॉगिन कर देंगे तो लॉगिन करने के बाद आपके अपनी जीमेल आईडी के साथ नीचे लिखा है गूगल अकाउंट, तो आपको गूगल अकाउंट के आइकन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप भी गूगल अकाउंट के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको करना है, अब आपको अपनी उंगली से राइट साइड की तरफ पुश करना है। तो जैसे ही आप राइट साइड की तरफ पुश करेंगे तो ऊपर आ गया पर्सनल इन्फो। तो पर्सनल इन्फो पर आपको एक बार और पुश करना है। तो जैसे ही पुश करेंगे अब आएगा डाटा एंड प्राइवेसी। तो डाटा एंड प्राइवेसी पर आपको एक बार और पुश करना है। तो जैसे ही पुश करेंगे तो आपके सामने सिक्योरिटी वाला आइकन आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको स्क्रॉल करते जाना है, नीचे आपको बॉटम में आना है। तो जैसे ही आप बॉटम में आएंगे आपको लिखा है your saved password password manager. तो आपको पासवर्ड मैनेजर वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप पासवर्ड मैनेजर वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा फेसबुक डॉट कॉम। तो आपको फेसबुक डॉट कॉम के आइकन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो भी आपने सिक्योरिटी पैटर्न रखा होगा उस सिक्योरिटी पैटर्न को लगा देना है। तो जैसे ही आप अपने सिक्योरिटी पैटर्न को लगा देंगे तो ये आपके सामने आपकी जीमेल आईडी आईडी आ जाएगी। जिस भी जीमेल आईडी पर आपका फेसबुक अकाउंट बना होगा तो साथ ही नीचे आपका फेसबुक का पासवर्ड आ जाएगा। अगर आपको भी अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को कॉपी करना होगा तो आपको आई बटन के साथ आगे कॉपी के बटन पर क्लिक करना है। देखिए क्लिप it to copy, यानी कि आपका जो है कॉपी हो चुका है। अगर आपको भी पता करना है यानी कि देखना होगा कि मेरी फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड क्या है, तो दोस्तों आपको कॉपी के साथ पीछे आई बटन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आई बटन पर क्लिक करेंगे ये आपके सामने आपकी फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड आ जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप भी जो बिल्कुल सिंपल वे में अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड पता कर सकते हैं। दोस्तों ये थी कुछ छोटी सी इन्फॉर्मेशन। I hope कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.